Hello friends, this is CA nikhil sarda and welcome to my channel ECONOMICS WALA, a CA nikhil sarda initiative. Friends, आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ मैं economic capsule number 6। Last capsule की अगर मैं बात करूँ तो लास्ट कैप्सूल में हम लोगों ने करेंसी के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। करेंसी के अंदर हमने एक्सचेंज रेट के बारे में लास्ट कैप्सूल में, और एक्सचेंज रेट के अंदर वो भी इन्फ्लेशन का तड़का लगा के हमने ये चीज पढ़ी थी। आज के दिन हम इन्फ्लेशन के अलावा करेंसी के अंदर इंपोर्ट एक्सपोर्ट का क्या फर्क पड़ता है, या इंपोर्ट एक्सपोर्ट में करेंसी से क्या फर्क पड़ता है, या करेंसी रेट पे क्या फर्क पड़ता है, ये सब बारे में मैं आज आप लोगों से बात करूँगा। ठीक है, तो दोस्तों करेंसी रेट एक एक्सचेंज रेट हम ठहरा लेते हैं और वही हमारी व्हीकल करेंसी जिसको हम डॉलर, यूएस डॉलर को हम ले लेते हैं। ठीक है, यहाँ मैं लिख देता हूँ अगेन, एक्सचेंज रेट जो हमारा रहेगा one dollar equal to eighty rupees हम पकड़ लेते हैं। ठीक है, रुपी और डॉलर का एक्सचेंज रेट ये मैंने यहाँ दोस्तों आप लोगों को लिख दिया। ठीक है, अब चलिए आज पहले इंपोर्ट के बारे में बात करूँगा कि भैया इंपोर्ट होने पे करेंसी रेट पे क्या फर्क पड़ता है, एक्सपोर्ट होने पे करेंसी रेट पे क्या फर्क पड़ता है। पहले इंपोर्ट की बात करते हैं। दोस्तों आपको बता दूँ दो तरह के कंट्रीज होते हैं, एक होता है इंपोर्ट ओरिएंटेड कंट्रीज और एक होते हैं export oriented countries. Import oriented countries का बेस्ट एग्जांपल हम हमारा इंडिया ही ले लेते हैं। हमारे इंडिया में आज भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट से ज्यादा है। In our country import is greater than export. ये देखिए इंपोर्ट, हालाँकि ये डिफरेंस काफी हद तक कम करने की कोशिश चाल, अ, हमारी गवर्नमेंट कर रही है, लेकिन ठीक है जब होगा जब होगा, लेकिन आज की तारीख में we are import oriented, we are depending on other countries for our requirement, therefore import is greater than export. तो ये कौन से कंट्री हो गए बेटा, इसको कहते हैं इंपोर्ट ओरिएंटेड, इसे कहते हैं इंपोर्ट ओरिएंटेड कंट्रीज। इसका बेस्ट एग्जांपल हमारा इंडिया। ठीक है, और दूसरे तरह के कंट्रीज रहते हैं जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड रहते हैं, मतलब वहाँ क्या रहता है, इंपोर्ट कम रहता है और एक्सपोर्ट जो है वो ज्यादा रहता है, इसे कहते हैं एक्सपोर्ट ओरिएंटेड। समझ गए, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड। बेस्ट एग्जांपल हमारा पड़ोसी चाइना है ना। चाइना के अंदर एक्सपोर्ट ज्यादा होता है, इंपोर्ट कम होता है, वो सेल्फ डिपेंडेंट लोग हैं, बराबर है। वहाँ पे तो फेसबुक भी नहीं चलता, ट्विटर भी नहीं चलता, गूगल भी नहीं, उनका खुद का सर्च इंजन है, उनको किसी पे ऊपर कोई तरह का भरोसा नहीं है, बराबर आई बात। इसीलिए वो country export oriented, rather service भी वो एक्सपोर्ट करते हैं या इंपोर्ट तो करते ही नहीं है, उनका विश्वास ही नहीं है इंपोर्ट पे। ठीक है, अब ऐसे केस में दोनों बात करेंगे बेटा, इंपोर्ट ओरिएंटेड कंट्रीज का करेंसी कैसा रहेगा और एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंट्रीज का करेंसी कैसा रहेगा। मैं पहले बात करूँगा दोस्तों इंपोर्ट ओरिएंटेड कंट्रीज की। आज के economic capsule में हम इंपोर्ट ओरिएंटेड कंट्रीज की बात करेंगे, ठीक है। एक्सचेंज रेट हमने तय कर लिया। Import oriented countries, import oriented countries, हम इसने हमने एग्जाम्पल तय किया हमारा इंडिया, ठीक है, ये समझ लीजिए हमारा इंडिया है। अब यहाँ पे ये हमारा मुंबई कस्टम पोर्ट, ठीक है, इंपोर्ट होता है ना, सी के रास्ते इंपोर्ट होता है, ठीक है। एक्सचेंज रेट मैंने आपको बता ही दिया है। एक्सचेंज रेट जो हमने फिक्स किया है वो हमने किया है one US dollar equal to rupees eighty, ठीक है, ये हमने फिलहाल एक्सचेंज रेट यूज किया। अब ये यूएसए है हमारा, यहाँ से गुड्स इंपोर्ट किए जाते हैं, ठीक है, यहाँ से गुड्स इंडिया में इंपोर्ट होते हैं, इंपोर्ट किया। अब इंडिया में जिस पर्सन ने गुड्स को इंपोर्ट किया है उसको यूएसए को पेमेंट करना पड़ेगा। व्हीकल करेंसी डॉलर तय हुई है हमारी, ठीक है, अब उसको पेमेंट करना पड़ेगा, डॉलर में पेमेंट करना पड़ेगा, बराबर है। मान लीजिए ये एक हजार डॉलर के गुड्स इंपोर्ट किए हैं, ठीक है, goods worth rupees, goods worth one dollar, sorry one thousand dollars या टेन थाउजेंड, थोड़ा बड़ा अमाउंट रखते हैं, या वन थाउजेंड ही रखते हैं, कैलकुलेशन के लिए हमको आसानी रहेगी, ठीक है। वन थाउजेंड डॉलर्स के गुड्स जो है वो दोस्तों इंपोर्ट हुए हैं। अब यहाँ पे जो हमारा इंपोर्टर मुंबई में बैठा है, इसका नाम है मिस्टर एक्स। ये मिस्टर एक्स को यूएसए वाले मिस्टर वाई को एक हजार डॉलर का पेमेंट करना है। क्या करना है? एक हजार डॉलर का पेमेंट करना है, ठीक है। अब हमारे इंडिया में तो गांधी जी चलते हैं, तो ये बोलेगा यार तू एक काम करना, एक्सचेंज रेट कितना है, अस्सी का है ना, तू एक काम कर अस्सी हजार रुपए मेरे से ले ले। मिस्टर एक्स मिस्टर वाई को फोन करके बोलता है तू कुछ मत कर भाई, तू अस्सी हजार मेरे से ले ले। तो क्या मिस्टर वाई मानेगा क्या? नहीं मानेगा। मिस्टर वाई क्या बोलेगा, भैया वो गांधी जी मत दिखाओ, हमको हमारी डॉलर दिखाओ, आप कहीं से भी डॉलर लेके आइए और मुझे मेरे डॉलर में पेमेंट कर दीजिए। सिंपल, मिस्टर वाई यही कहेगा। अब मिस्टर एक्स कहाँ जाएगा? मिस्टर एक्स जाएगा बैंक के पास, बराबर है ना, वो जाता है बैंक के पास, ठीक है, उसकी बैंक का नाम है H D F C bank, ठीक है, वो H D F C bank के पास जाता है और ही सेज भैया मुझे डॉलर चाहिए। हाँ, बैंक बोलते हैं आपका स्वागत है, क्योंकि बैंक हो गया, बहुत सारे फॉरेन एक्सचेंज ब्रोकर्स रहते हैं जो करेंसी के अंदर डील करते हैं। They are all RBI authorised. बिना आरबीआई के ऑथोराइजेशन के आप फॉरेन करेंसी में डील नहीं रख सक, डील नहीं कर सकते। और एक चीज बता देता हूँ, फॉरेन करेंसी रखना बहुत बड़ा जुर्म है फेमा एक्ट के दर, के अंतर्गत। फेमा एक्ट के अंदर में फॉरेन करेंसी आप अपने घर में नहीं रख सकते, आप ऐसे बंडल लेके नहीं घूम सकते फॉरेन करेंसी का कैश में, बिल्कुल अलाउड नहीं है, ठीक है। तो अब ये जाएगा मिस्टर एक्स, भैया मुझे डॉलर्स चाहिए, कितने डॉलर्स चाहिए भैया? वन थाउजेंड डॉलर्स चाहिए, मुझे पेमेंट करना है, ठीक है, वन थाउजेंड डॉलर चाहिए। तो बैंक क्या करेंगे, उससे बोलेंगे ठीक है अस्सी हजार रुपए दे दो। तो बैंक लेंगी अस्सी हजार रुपए, मिस्टर एक्स बैंक को एटी थाउजेंड रुपीस का पेमेंट करेगा और बैंक से क्या लेगा, वन थाउजेंड डॉलर्स, और ये वन थाउजेंड डॉलर्स जो है इसको पेमेंट कर दिया जाएगा, बराबर है, payment of rupees, sorry of dollars one thousand. अब ये दो ट्रांजैक्शन हो गए, एक ट्रांजैक्शन हुआ बैंक और मिस्टर एक्स के बीच जो कि करेंसी का ट्रांजैक्शन है, और एक ट्रांजैक्शन हुआ है मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई के बीच जो कि गुड्स का, normal sale purchase of goods का ट्रांजैक्शन है, जिसमें गुड्स आए पैसे चले गए। अब मैं बात करूंगा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन की जो हमारे कंट्री के अंदर हुआ। बैंक के पास, आरबीआई के पास फॉरेन रिजर्व्स रहते हैं, फॉरेन रिजर्व्स यानी हमारे अदर कंट्री की करेंसीज। मान लीजिए डॉलर का रिजर्व बैंक के, एचडीएफसी बैंक के पास था, वो आरबीआई से उसको मिलता है, ठीक है। अब मिस्टर एक्स के इंपोर्ट करने के कारण यहां पे हमारे कंट्रीज में किस चीज की डिमांड आई, हमारे कंट्री में किस करेंसी की डिमांड हुई, वन थाउजेंड डॉलर्स की डिमांड आई है। देखिए डिमांड सप्लाई के बारे में आप लोग जानते हो, ठीक है। डिमांड आई, किस चीज की डिमांड आई, डॉलर की डिमांड हुई, किसके कारण, इंपोर्ट करने के कारण, है ना। मिस्टर एक्स ने गुड्स इंपोर्ट किया, अब उसको पेमेंट डॉलर में करना है, तो वो क्या करेगा, रूपी देगा और डॉलर ले लेगा। समझ आई मेरी बात? रुपीज उसने पेमेंट किया बैंक को और डॉलर बैंक से ले लिया, ठीक है। डिमांड आई रूपी डॉलर की, सप्लाई हुआ रुपीस का। डिमांड डॉलर की बढ़ी, रुपए का भी सप्लाई बढ़ा, ठीक है। अब दो अलग-अलग टर्म्स में बात करते हैं। डॉलर की डिमांड बढ़ी, इकोनॉमिक्स के प्रिंसिपल के हिसाब से when the demand किसी चीज की बढ़ जाती है, demand goes up, price also goes down, बराबर है। किसका प्राइस गोज डाउन? इकोनॉमिक्स का जो कंसेप्ट है, किसी चीज की डिमांड अगर बढ़ती है तो उसका सब, जो उसका कंजम्पशन क्या होता है, कम हो जाता है, हम उसको कंज्यूम नहीं करते क्योंकि उसका फिर प्राइस बढ़ना चालू हो जाता है। जैसे जैसे डिमांड बढ़ती है प्राइस बढ़ना स्टार्ट हो जाता है, बराबर है। अब यहां पे आप समझिए दोस्तों, जैसे ही ये डिमांड ज्यादा कर रहा है हमारा ये मिस्टर एक्स ने डिमांड किया डॉलर्स की, अब डिमांड आई डॉलर की, सप्लाई हुआ रुपीस का, रुपीस की सप्लाई बढ़ेंगे ना, रुपए का भाव गिरेगा, डॉलर का भाव बढ़ेगा। मिस्टर एक्स जैसे अनेक लोग हैं जो इंपोर्ट करते होंगे और हर आदमी अगर ऐसे ही डॉलर मांगते जाएगा तो हमारे जो फॉरेन रिजर्व्स हैं वो कम होंगे, उनकी डिमांड एकदम से बढ़ रही है तो ये एक्सचेंज रेट बढ़ेगा। ये 81 भी हो सकता है, ये 82 भी हो सकता है, 83 पे भी जा सकता है, क्योंकि you are demanding dollar, you are not demanding rupees. तो H D F C bank में रुपए रुपए जमा हो रहे, डॉलर खत्म होते जा रहे हैं। तो जो चीज का शॉर्टेज होता है ना, उसके भाव बढ़ जाते हैं, वैसे ही इसके भाव बढ़ते जाएंगे। और भाव बढ़ने से क्या होगा, इन्फ्लेशन क्रिएट होगा। देखिए अभी अगर अस्सी रुपए का एक्सचेंज रेट है तो मिस्टर एक्स के पास गुड्स की कॉस्ट अस्सी हजार रुपए पड़ रही थी, तो वो जो भी अपना प्रॉफिट लगाएगा और गुड्स बेचेगा, जो भी सेलिंग प्राइस निकले, जो भी एक्स वाई जेड प्रॉफिट निकले। बट अब क्या हो रहा है, अगर यही भाव समझ लीजिए eighty three thousand, eighty three हो जाता है एक महीने बाद, क्योंकि सभी लोग डॉलर डिमांड कर रहे हैं, तो ऐसे केस के अंदर क्या होगा दोस्तों, ऐसे केस के अंदर हमारा जो मिस्टर एक्स है ना, अब उसको एटी थाउजेंड पे नहीं करना है, अब उसको एटी थ्री थाउजेंड पे करना पड़ेगा एक महीने बाद। अगर रेट ये हो जाता है तो, अगर रेट ये हो जाता है तो, तो एटी थ्री थाउजेंड पे करना पड़ेगा, तो क्या होगा, कॉस्ट ऑफ गुड्स बढ़ जाएगा। तो दोस्तों मुझे बताइए, हमारे कंट्री में इन्फ्लेशन बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? बिल्कुल बढ़ेगा। एटी थ्री थाउजेंड पे प्रॉफिट लगाएगा, बराबर है, क्योंकि तीन हजार अगले को गुड्स महंगे आए हैं। इसीलिए ज्यादा इंपोर्ट होने से कंट्री के अंदर इन्फ्लेशन आने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। ठीक है, इंपोर्ट ओरिएंटेड कंट्रीज के अंदर ये देखा गया है। अब नेक्स्ट कैप्सूल के अंदर मैं बात करूंगा एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंट्रीज की, कि उनके इसके अंदर इन्फ्लेशन का क्या हाल होता है, और उसके बाद दोनों कैप्सूल 6 और कैप्सूल 7 जो आएंगी उसको कंबाइन करके कैप्सूल 8 बनेगी कि दोनों केसेस में कैसे न्यूट्रलाइज किया जाता है इंपोर्ट एक्सपोर्ट को, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स को। ठीक है, I hope आप लोगों को ये चीज समझ में आए होंगी। आज के लिए इतना ही। Till then enjoy your Sunday, bye.